बोले श्री Prannath प्यारे की जय। चर्चा प्रारंभ होत है, सुनो साथ चित दे। भजो राज श्यामा श्री Prannath, सखी जीवन हमारो होए। श्री महामति कहे साथ जी, भया चर्चा का वखत। अब तुम सुनियो चित दे, लाल आगे आए बैठे इन तखत। लाल आगे आए बैठे इन तखत। श्री महामति कहे ए साथ जी, ए इतके कहे बयान। श्री देवचंद्र जी के स्वरूप की नेक कहू पहचान, नेक कहू पहचान। अब यहाँ से आए बिछलार देश।
सभी संत साहब को Pranam Ji. आज बीतक के सातवें दिन, जहां हमने शुरुआत से दिन से कुछ ना कुछ ज्ञान की चर्चाएं सुनी है। भारतवर्ष जो हम आज इस स्थान पे रह रहे हैं, पूर्व काल में इसको भारतवर्ष के नाम से जाना जाता था। भारतवर्ष वो स्थान है जहाँ पे उस ऋषि मुनियों ने सर्वप्रथम वो Veda का ज्ञान लाया, जहाँ सिर्फ एक परमात्मा को पूजा जाता था और जहाँ पे किसी और को नहीं देखा जाता था। परंतु समय के अंतराल में हमने ये देखा कि इस समाज में आज अनेकों परमात्मा तो है, लेकिन वो ज्ञान था जो ऋषि मुनियों ने हमें दिया था। वो ऋषि मुनि ये कहते हैं, ऐसाम न विद्या न तपो न दानम ज्ञानम न शीलम न गुणो न धर्म ते मृत्यु लोके भूमिभार भूता मनुष्य रूपेण मृगाश्चरन्ति। जो मनुष्य जिसके पास न दान हो, ना शील के कोई गुण हो, ना विद्या हो, ना तप हो, ऐसे मनुष्य बिना पूछ के एक क्या है, एक पशु है।
इस प्रकार से एक कठोर वचन के साथ एक मनुष्य को पशु बनाने का ज्ञान भी हमारे पास था। और सिर्फ इतना ही नहीं, हमारे पास वो दिव्य गुण ज्ञान भी था जिससे एक मानव को भगवान तक बनाया जा सकता था। एक मानव को हम भगवान के स्थान देकर उनको पूजा जाने की जो स्थिति हम बना सकते थे, वही स्थिति जो पशु को बनाता है, अब उसको विपरीत कर दिया जाए। जो दान देता है, जो शील का आचरण करता है, जिसके पास विद्या है, जो तप करता है परमात्मा के लिए, हाँ वो व्यक्ति क्या है, वो व्यक्ति अब भगवान कहलाने के लायक बन जाता है। लेकिन आज इस समाज जब कलयुग की इस स्थिति में आ गए, जब इस समय के दौरान तक आ गए, अब ना वहाँ पे वो ऋषि मुनि है, ना इस समय पे ना वो ज्ञान के ग्रंथ ही हमें मिलते हैं। किसने सोचा होगा कि इस कलयुग में स्वयं उस पूर्ण ब्रह्म परमात्मा की आह्लादिनी शक्ति यहाँ पे आएगी? किसने सोचा होगा कि स्वयं वहाँ पूर्ण ब्रह्म परमात्मा की आवेश शक्ति आकर इस दुनिया में लीला करेगी? भले ही हमने नहीं सोचा था, लेकिन वो आए, वो आकर उन्होंने इस ब्रह्मांड को देखा और उन्होंने कहा, क्या देखी रे हम दुनिया जो इनको ना करे अखंड। जो हमने इस दुनिया को देखा है हम अखंड करके ही जाएंगे, लेकिन फिर भी हम जो मानव बन के यहाँ पे बैठे हुए हैं, जो ब्रह्म सृष्टि यहाँ पे है, वो ब्रह्म सृष्टि को सोचने का वक्त है। और जो स्वयं अपने आप को जीव भी समझते हैं या अपने आप को एक मनुष्य तन ही सिर्फ समझते हैं, उनको भी अब सोचने का मौका है कि हाँ, वो पूर्ण ब्रह्म परमात्मा इस दुनिया में आ चुके हैं और सबके कल्याण के लिए आए हैं, ना कि सिर्फ वो ब्रह्म सृष्टियों के लिए। तो जब हमें ये सब कुछ पता, वो प्रथम दिन से लेकर छठवें दिन तक हमने जो सुना, उस घटना के क्रम में हमने जाना। अब सातवें दिन की लीला में जो हम यहाँ पे सातवें दिन में देख रहे हैं, धनी श्री देवचंद्र जी के जो जीवन की लीला है, वहाँ पे वो अब कहाँ पहुँचते हैं? नौतनपुरी देश कहा जाता है। उस समय में हर जगह एक स्थान स्थान क्या होता था, उसको देश कहकर अलग कर दिया जाता था, उनका एक अलग ही राजा होता था। तो इस कारण से उस स्थान को भी देश के नाम से कह दिया गया। अब स्वयं धनी श्री देवचंद्र जी के जीवन में अब देवचंद्र जी यहाँ उन्होंने स्वयं राज्य का दर्शन नहीं किया। उनको ये पता नहीं है कि राज्य स्वयं उनके हृदय में है, इसीलिए हम उनको धनी श्री देवचंद्र जी अभी नहीं कह सकते। लेकिन अब वो क्रम चल के अब नौतनपुरी पहुंचे हैं। नौतनपुरी में क्या होता है?
श्याम जी के देवल में कथा कहे कांजी भट्ट।
तो जो हमने भोजनगर की बीतक में सुना था कि हरिदास जी के पास उन्होंने ज्ञान लिया, ज्ञान लेने के बाद हरिदास जी स्वयं उनके चरणों में आकर झुक गए और उन्होंने कहा, अब मेरे पास वो कोई ज्ञान नहीं मैं जो तुम्हें दे सकूं या मैं तुम्हें आगे बढ़ा, आगे बढ़ा सकूं। अब इस प्रकार से जब वो कहते हैं, वो एक सुझाव भी देते हैं कि तू नौतनपुरी चला जा और नौतनपुरी में कांजी भट्ट जी हैं जो भागवत की कथा सुनाते हैं, हो सकता है तुझे और आगे का ज्ञान मिल जाए। और जब वो इस बात को ग्रहण करते हैं तब जाकर कांजी भट्ट जी के वहाँ पे मंदिर पे पहुँचते हैं और तब जाकर अब वो भागवत का श्रवण करते हैं। भागवत लगभग वो चौदह वर्ष तक श्रवण करते हैं, इस प्रकार से कहा गया। चौदह बरस तक एक ही किताब, एक ही ग्रंथ, एक ही श्लोक और एक ही शब्द जब बार-बार पढ़ते हैं तो किस प्रकार से वहाँ पे निष्ठा है हम देख सकते हैं। आज के समाज में हम अपने बीतक और वाणी को ही अध्ययन करने के लिए एक साल लगा देते हैं। ये जो हमारे पास सामने बीतक है, स्वयं धनी ने हमारे लिए लिखा गया है। स्वयं लालदास जी को विरह की स्थिति में भी रोक के, उनके जो त्याग है उनको रोकते हुए उन्होंने ये बीतक उनके माध्यम से लिखवाया है। फिर भी हम एक साल लगा देते हैं और एक साल में भी सात दिन, दस दिन या तो सिर्फ एक महीने के लिए सुनते हैं और एक महीने के बाद हमने क्या सुना, हमें क्या करना है, हम सब कुछ भूल जाते हैं और ग्यारह महीने सिर्फ संसार में हम रमते रहते हैं। तो इस प्रकार से जो चौदह बरस तक निष्ठावत उन्होंने भागवत सुना है वो किसी ना किसी कारणवश है। तो धीरे धीरे अब वहाँ पे वो चर्चा सुनने के लिए जाते हैं, वहाँ पे लोग भी मिलते हैं। चर्चा सुनने के जो जगह होता है अनेकों सारे लोग वहाँ पे होते ही हैं। कोई सुनने के लिए आते हैं, कोई देखने के लिए आते हैं, कोई किसी के बातों को काटने के लिए आते हैं। तो इस प्रकार के माहौल में है तो सब राधा वल्लभी है, लेकिन राधा वल्लभी ही होने से या सिर्फ Nijanand ही होने से ऐसा नहीं माना जाता कि वो लोग सबका प्यार ही करेंगे। हो सकता है हमारे समाज के बीच में ही कोई ऐसा व्यक्ति बैठा हुआ हो जो सिर्फ दूसरे को नीचे गिराने के लिए आया हो। उसी प्रकार वहाँ राधा वल्ली मार्ग में भी कोई है जो सिर्फ देवचंद्र जी को नीचा गिराना चाहते हैं। वो एक गरीब घर के अब बेटे हैं, लेकिन अंदर उनकी आत्मा तड़प रही है उस परमात्मा को पाने के लिए। तब जाकर वो भागवत सुनने के लिए जाते हैं, तब जाकर वो निष्ठाबद्ध होकर एक श्लोक भी छूटता है तो वो गुरु के घर पहुंचते हैं, उनके दरवाजे को जब वो खोलने के लिए आग्रह करते हैं, कभी मिलते हैं कभी नहीं मिलते। वो दुख की घड़ी में भी जब वो पहुंचते हैं तब कांजी भट्ट ये देखते हैं कि ये बंदा जो इतने बरस से आ रहा है, ये पूर्णतया ये भागवत के लिए आ रहा है और वो परमात्मा का प्यासा है। इसलिए वो भी अपने ग्रंथ को खोलते हैं और अपने शिष्य को कुछ सुनाने के लिए इच्छुक होते हैं। तो इस प्रकार से जब वो सुनते हैं और गुरु भी सुनाते हैं, तो जो लोग पहले से ही आए हुए हैं, जिस लोगों का प्रतिष्ठा पहले से ही है, जिसका दबदबाया पहले से ही बैठा हुआ है उस मंदिर में, अब वो क्या होते हैं, जलन के मारे उनको सहा नहीं जाता, तब जाकर वो आवाज उठाने लगते हैं। इस चीज में स्वयं धनी कहते हैं, वल्लभाचार्य जी के जो वाणी है उसको ध्यान देखे तुम लोग उसको पढ़ो। बचन विचारो रे मिथड़ी वल्लभाचार्य जी बानी, अर्थ बिना रे ये अंधेरी करत सबकी फानी। इस प्रकार से जब स्वयं महामती जी कह रहे हैं कि हे वल्लभाचार्य जी के शिष्यों, हे वैष्णवों, तुम लोग स्वयं वल्लभाचार्य जी के वो ग्रंथ को क्यों नहीं पढ़ते? भागवत का वो ग्रंथ है सुबोधिनी टीका, जिसमें ब्रज और रास की जो लीलाएं हैं उसका टीका किया गया। सुबोधिनी टीका स्वयं वल्लभाचार्य जी जो सोलहवीं सदी में हुए थे, उन्होंने अपने बल पे, अपने तप पे और अपने जितना प्यार था उतने बल पे उन्होंने लिख डाला। लेकिन स्वयं धामधनी उनके जो ग्रंथ है उनको सराहना कर रहे हैं कि हे जीव, होए वैष्णवो, तुम लोग उस ग्रंथ को पढ़ो। तो उस ग्रंथ को पढ़ने के बाद ही तुम्हारा जो संशय है वो खुल जाएगा। लेकिन इस समय तुम्हारा संशय मिटा नहीं, इसी कारण से तुम फानी जो दुनिया मिटने वाला है उसी दुनिया में रम रहे हो। आगे धनी कहते हैं, हो भाई मेरे वैष्णव कहिए वाको, जो, जो उसी को वैष्णव कहते हैं, जो वैष्णव कहिए वाको जाकी निर्मल आत्म। यहाँ पे कहा जा रहा है कि जो जिसका निर्मल आत्म हो वही वैष्णव कहलाने के लायक है। और जो कभी भी ऐसे स्थिति में ना जाए, नीच कर्म के निकट ना जावे।
और पार ब्रह्म सो पहचान जिसका हो वही वैष्णव कहलाने के लायक है। लेकिन हम जो राधा वल्लभी मार्ग में वहाँ पे बैठे हुए हैं वो लोग कैसे हैं? वो सिर्फ वैष्णव ही कहलाते हैं, लेकिन वैष्णव के नाम पे कोई लक्षण उनके सामने दिखाई नहीं दे रहा। तब जाकर धामधनी वहाँ पे वाणी में यही कहते हैं कि यदि वैष्णव हो तो वो कहते हैं साचारी साहेब साच सुपाइए साच को साच है प्यारा। यदि तुम सच में उस परमात्मा को पाना चाहते हो तो वो सत्य है, और यदि तुम सत्य का कार्य ही नहीं करते तो किस प्रकार से तुम सत्य को पा सकते हो? तुम उस सत्य को पा ही नहीं सकते। तो या वैष्णव देखो गति रे वैष्णवो, तुम लोग अपने गति को देखो, जो व्यवहार तुम आज इस समय पे दिखा रहे हो उस गति को देखो, तब जाकर यदि तुम्हें कुछ मिलता है। महामती इनसे भी न्यारा, महामती जी जो स्वयं परमधाम से यहाँ पे आए, उनका ज्ञान कहाँ का है? स्वयं परमधाम का है। स्वयं देवचंद्र जी कहाँ के हैं? स्वयं परमधाम के हैं, वो श्यामा जी हैं। तो इस प्रकार से वो उस वैष्णवों को समझा रहे हैं कि तुम अपने गति को समझो और जो लड़ाई और झगड़ा करते हो वो छोड़ के अब पवित्र होके तुम आगे बढ़ो। इस प्रकार से आगे बढ़ते हैं।
जलपान को तब करे जब आहार देवे आतम।
जब भागवत सुनने के लिए वो जाते हैं उस समय के दौरान ना तो तारतम्य ज्ञान के अवतरण हुआ था, ना ही यही पता था कि हमारा घर कहाँ पे है, यही ना शुद्ध हमें पता था कि हमारा स्वरूप क्या है। इस कारण से आज दिन तक स्वयं जो श्यामा जी भी है वो भी वहाँ पे एक ग्रंथ का अध्ययन कर रहे हैं जिसमें बताया गया है कि हम ब्रज में क्या करते हैं, हम रास में हमने क्या किया। इस प्रकार के जो कागज है स्वयं धामधनी ने बेहद से भेजा है, तो वो कागज को पढ़ के अब वहाँ पे जाने का हमें सुझाव मिल रहा है। तो इस कारण से स्वयं श्यामा जी की जो आत्मा है वो भागवत सुनने के लिए जा रही है और वहाँ पे वो क्या करते हैं, स्वयं चितवनी में लगी रहती है। वो भागवत सुनने से पहले वो खाना नहीं खाते, वो कभी भी अपने आप को आहार नहीं देती, लेकिन यहाँ पे कहा गया है वो आत्म को आहार देती है। वो आत्म का आहार क्या है और वो आहार क्या है जो हम देते हैं। आज अब हम अपने आप को देखें कि हम कौन हैं। सामान्य स्थिति पे जो जब ज्ञान मिल जाता है तब हमारी बुद्धि यही जवाब देती है कि हम परमधाम की आत्मा है। लेकिन जब इस संसार के इस मोहजाल में इस शरीर से बंधे हुए हैं तो ये शरीर भी हमें जीवित रखना है। लेकिन इसको जीवित रखने के लिए क्या करना होगा? कुछ ना कुछ आहार हम इसको देते हैं। जब से हमने जन्म लिया है तब से अपने माँ के दूध के सहारे हमने जिया है, और जब तक हम नहीं मरते तब तक भी हमारे मुंह पे हर दिन हर समय कुछ ना कुछ रहता है, जिसके कारण ये शरीर जिंदा रहता है। लेकिन क्या इस दुनिया के सब कोई आदमी अपने पेट के लिए तो सोचता ही है, लेकिन कौन ऐसा व्यक्ति है जो अपने आत्मा के लिए सोचता है, अपने आत्मा की आहार के लिए सोचता है? वो श्री देवचंद्र जी हैं जो अपने आत्मा के आहार के विषय में सोच रहे हैं। वो आत्मा का आहार क्या है? धामधनी कहते हैं, खाना पीना खिन खिन लेवे। वो खाना और पीना खिन खिन अर्थात पल पल वो क्या करते हैं, समय समय पे वो खाते हैं। वो कौन है? प्यार अर्श रूहन। वो अर्श के, वो परम धाम के वो रूह है, वो परम धाम के वो ब्रह्म सृष्टियां है। वो प्यार को ही खिन खिन लेते हैं, पल पल लेते हैं। और पल पल मासुक देखन, जब पल पल मासुक को देखना ही यही आशिक आहार, यही आहार आशिकन इस प्रकार से कह दिया है कि वही आत्मा का आहार है। जब हम भी बैठते हैं, हम उठते हैं, हम चलते हैं, हम खाते हैं, हम पीते हैं और हम सोते भी हैं। वाणी में उसी को कह दिया है, बैठते उठते चलते सुपन सोवत जागृत, खाते पीते खेलते इन सुख लेवे इन विद इत। इस समय पे हमें क्या करना चाहिए, किस प्रकार से हमें आत्मिक आहार को लेना चाहिए? उन्होंने कह दिया कि जब तुम बैठे हुए हो इसी समय पे, इसी पल पे अब तुम्हें क्या करना है, धाम धनी के विषय में सोचना है। जब तुम उठ के यहाँ से भी चले जाते हो, कई व्यक्ति अब क्या हो रहा है, किस ज्ञान की चर्चा हो रही है, हमें पता भी नहीं चलता। लेकिन धाम धनी कह रहे हैं, चल के जब तक घर भी नहीं पहुंच जाते तब तक भी उसी धाम धनी के विचार में डूबना है। जब खा रहे हो तब भी, जब सो रहे हो और सोते समय पता तो नहीं चलता, लेकिन सपने में जब सपने भी देखते हो तो किसका होना चाहिए? स्वयं धामधनी की ही स्वप्न को देखो। वो यही कह रहे हैं, वर्ष में 365 दिन, महीने में 30 दिन, एक दिन में 24 घंटे और 60, एक घंटे में 60 मिनट, एक मिनट में 60 सेकेंड और एक सेकेंड में जो 100 मिली सेकेंड होता है वो पल पल तुम्हें याद करना। और उस धामधनी को जब जाकर पल पल याद करोगे तब क्या होगा? तब जाकर ये स्वाद तब आवही, ये आत्म में तब स्वाद आएगा उस परम धाम का जब पलक न देवे भंग, जब हम इस पलक को एक टक भी, जो हम अभी बैठे हुए हैं, हमारे पलक कितने समय पे ये नीचे और ऊपर कर रहा है, लेकिन जब ध्यान की स्थिति में बैठा जाए, जब हम स्वयं कहाँ पे देखते हैं, स्वयं उस परम धाम में देखते हैं, धाम धनी कहते हैं यही आशिक जो खाना है वही आशिक का है, वो क्या है? यही जो सागर है, यही जो शोभा और श्रृंगार है, यही जो मेहर का सागर है, वो हर चीज आप और हमें देखना है। धनी कहते हैं कि वो चरण को देखो, वो चरण जो इतना सुंदर है, वो चरण के नाखून को देखो जो इतना करोड़ों गुना तेज मय है, और जो तुम्हें तुम्हारे दिल को वो छूता है, तब तुम्हारा दिल में क्या होता है? स्वयं वो प्रेम की जमुना जी बहती है, तो उस जल को देखो। तो उस जल को देखने के बाद जब तुम्हारे हृदय में वो प्रेम रस बगेगा, तब जाकर तुम्हारे उस दिल पे वो प्रेम का रस बहते हुए आत्म तक पहुंचेगी और उस आत्म में आहार पहुंचेगा। लेकिन वो आत्म का आहार तभी पहुंच सकता है जब हम अपना पलक को ना झपकाए। तो इसीलिए धामधनी कहते हैं बिना पलक झपकाए चितवनी में बैठो। चितवनी में जब बैठोगे तब जाकर आत्म का आहार मिलेगा, तब जाकर तुम्हें उस परम धाम की जो आत्म की खुराक है वो मिलेगी। और इस समय पे तुम कभी भी किसी भी समय पे उस परम धाम के आठों पहर कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष के विषय में जब ध्यान करोगे, तब जाकर तुम यहाँ पे भी धन धन कहलाओगी और उधर भी धन धन कहलाओगे। तो इस प्रकार से हमारी आत्मिक आहार है। स्वयं देवचंद्र जी भी अब यहाँ पे अपने आप को रास में, ब्रज में खेली हुई आत्मा और राधा मानती है। तो इसी कारण से वो बिना भागवत सुने और बिना चितवनी किए वो कभी भी शरीर को भी आहार नहीं देते। तो इस कारण से यही कहते हुए चौपाई आगे बढ़ती है।
छिद्र को ढूंढत रहे रहेर बाहिर दृष्ट अहंकार।
तो वही व्यक्ति हैं जो राधा वल्लभी मार्ग के हैं, वही दोस्त हैं जो बैठे हुए सुनने के लिए एक साथ, लेकिन अब वो छिद्र ढूंढ रहे हैं। जो देवचंद्र जी हैं वो अच्छे तरीके से सुन रहे हैं, वो अच्छे व्यक्ति हैं, लेकिन उनसे लड़ने के लिए अब वो उतारू है। किस प्रकार से इस बंदे को मैं नीचे दिखाऊं और इस जो मंदिर के प्रांगण से मैं बाहर धक्का देकर निकालूं, उनका मनसा सिर्फ इतना ही है।
लेकिन फिर भी वो देवचंद्र जी है जो निष्कलंक है, उनके ऊपर कोई दाग नहीं। तो इस कारण से उनको उस गलती को ढूंढने में बहुत समय लगता है। लेकिन एक दिन की बात है कि उनको एक ना एक छिद्र मिल ही जाता है जो उनको लगता है कि वो छिद्र है, लेकिन कारण बस यहाँ पे कुछ कहा जाता है जिसके कारण से वो चीज़ें खुलती हैं।
एक दिवस भट्ट को पूछिया, तुम्हारा क्या इनसे रोजगार।
तो वो लोग ऐसे पूछते हैं कि क्या देवचंद्र जी तुम्हें धन देते हैं या कुछ सेवा करते हैं? हम जो लोग हैं, हम व्यापारी हैं, हम साहूकार हैं और बरसों दिन से आपसे भागवत सुनते आ रहे हैं। जब आप कहते हो कि दान देना पुण्य है तो आपको हम दान भी देते हैं, लेकिन आज ये क्या हो रहा है कि हम आते हैं आपके सामने और आप भागवत का चर्चा शुरू नहीं करते, और जब देवचंद्र जी आके आपके सामने बैठ जाते हैं तब आप ज्ञान की चर्चा करना शुरू कर देते हैं। तब कांजी भट्ट क्रोध में ये कहते हैं कि मैं उस गरीब से क्या लूंगा, वो तो एक बंदा है जो मैं देखता हूं कि स्वयं वो ज्ञान का पिपासु होने के कारण वो आता है, इसीलिए मैं उसको इंतजार करता हूं। लेकिन तुम लोगों में यदि मैं यहाँ पे गलती भी कर दूं, कौन हाथ उठा के कहने वाला है कि आपने एक श्लोक को आगे कर दिया है? कौन कहने वाला है कि आपने इस बिंदु को छोड़ दिया है? यहाँ पे कोई ऐसा व्यक्ति मुझे दिखाई नहीं देता। इसीलिए वो कहते हैं कि मैं उस देवचंद्र जी को इसीलिए इंतजार करता हूं। लेकिन अब जब इंतजार का घड़ी आ गया है, तब यहाँ पे जो छिद्र की बात आ रही थी, वो छिद्र क्या है वो ढूंढते हैं कि वो स्वयं भागवत के जो एकादशी के व्रत में है वो क्या करते हैं, भोजन करते हैं और द्वादशी के दिन पे भोजन नहीं करते हैं। तो इस प्रकार का जो लालचन है वो बड़ा है। आज संसार में यदि चला जाए, जाए और भागवत विषय में कह दिया जाए कि हम एकादशी का व्रत रखना नहीं चाहते, तो लोग क्या समझते हैं? एकादशी एक महान व्रत है जहां पे लिखा गया है कि वो प्रसाद खाने से स्वर्ग मिलता है, और लोग स्वर्ग ही चाहते हैं। लोग चाहते हैं कि वो अप्सराओं के साथ नृत्य करे, लोग चाहते हैं कि वो इंद्र का ऐश्वर्य उनको मिले, लेकिन लोग ये नहीं चाहते कि दुख मिलने से वो उस परम धाम तक जा सकते हैं, दुख के बदौलत वो योग माया के ब्रह्मांड को पार कर सकते हैं। लेकिन वो अपनी इच्छा को सिर्फ एक व्रत के नाम पे स्वर्ग जाने की इच्छा करते हैं। एकादशी किसको कहते हैं?
ये आगे कहेंगे, लेकिन वो जब छिद्र को पाते हैं, जब इस छिद्र को बताते हैं कि हाँ कांजी भट्ट जी आपने जो ज्ञान उसको अलग दिया था और हमें जो हम कब से आ रहे हैं हमको क्यों अलग दिया गया, तब कांजी भट्ट जी यही कहते हैं कि मैंने ऐसा कोई ज्ञान दिया नहीं। अब कांजी भट्ट जी कहते हैं उन्होंने जो भी किया होगा वो सोच समझ कर ही किया होगा और जब वो सामने आएंगे मैं उनसे खुद पूछ लूंगा। तब जाकर वहां पे मतभेद नहीं होता। आप ये देखिए, हम ये सोच रहे हैं कि हम ज्ञान एकादशी से ही ले सकते हैं, लेकिन ज्ञान यहाँ से भी लिया जा सकता है, जहाँ पे कांजी भट्ट जी ये कह रहे हैं जब वो आएंगे तब जाकर हम बातें करेंगे। आज समाज में यही होता है कि एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति के विषय में कानों में भरता है और कानों में भरने के बाद वो तीसरा व्यक्ति ये समझ ले-, लेता है कि वो जो दूसरा व्यक्ति है उसने सच में गलती कर लिया है और उस पे आने के तुरंत बाद वो क्रोधित हो जाता है, जिसके कारण से जो समाज में मत भिन्नता है, जिसके प्रकार आज समाज टूट रहा है। आज समाज को बनाने के लिए हमारे पास क्या होना चाहिए? हमारे पास शुद्ध विचार इसी प्रकार का होना चाहिए और विश्वास होना चाहिए अपने शिष्य के ऊपर, एक विश्वास होना चाहिए अपने परिवार के ऊपर। जब तक विश्वास नहीं होगा वहां पे कलह होगा, वहां पे ईर्ष्या होगा, वहां पे द्वेष होगा। तो इस प्रकार से कांजी भट्ट जी जब ज्ञान देते हैं, उनको कहते हैं जब शिष्य आएगा तभी बात होगा। तब उसी समय देवचंद्र जी भी आ जाते हैं और देवचंद्र जी कहते हैं, को पूछा जाता है कि क्या आप सच में एकादशी के जो व्रत है उसमें आप खाना खाते हैं? तब देवचंद्र जी एक सच्चा व्यक्ति हैं और वो बिना झूठ बोले वो ये कह देते हैं कि हाँ गुरुजी मैं खाना खाता हूँ। लेकिन वो क्यों खाते हैं, अब जाकर यहाँ पे वो खुलासा करने वाले हैं। वहाँ वो लोग अब खुश हो रहे हैं कि इस बंदा ने अपने गलती को स्वीकार कर लिया है और जिस बंदे ने अपने गलती को ही स्वीकार कर लिया उसको अब लात देने में कोई देरी नहीं करनी चाहिए। अब वो अब और चढ़ाते हुए और ईर्ष्या और द्वेष के भाव में यही कहते हैं कि आपको तो सब कुछ ज्ञान है। तो यहाँ पे कुछ श्लोकों के द्वारा, एक चौपाई के द्वारा एक चिड़ापन कहा गया है, वो क्या है?
पर हम इतना समझत है जो श्री भागवत दरखत।
जो भागवत है वो एक वृक्ष है और जो वृक्ष है उसमें जो दरखत है उसमें भी जो टहनियां है और उस टहनियों में भी जो पत्ते आए हुए हैं, हे देवचंद्र जी आप तो सब कुछ जानते हो और आपने इस प्रकार की गलती कैसे कर दिया?
जब आप ही ऐसे प्रकार से गलती कर लो और आप इस प्रकार की बातें कर लो तो हम क्या करेंगे? तो इस प्रकार के जब अल्होना बातें कही जाती है तो देवचंद्र जी को समझ में तो आता है, लेकिन वो क्रोधित नहीं होते। वो अब अपनी बातें कहते हैं कि किस प्रकार से वो एकादशी के व्रत में नहीं खाते। वो सिर्फ इतना कहते हैं कि हाँ, इस शरीर को जो मैं खाना देता हूँ वो प्राथमिकता में इसीलिए देता हूँ कि मैं स्वयं आत्मा हूँ, और जब तक मैं स्वयं के विषय में नहीं सोचता, ये बाहरी जो शरीर मुझसे जुड़ा हुआ है इससे मुझे कोई लेना देना नहीं है। तो इस प्रकार से जब अपने आत्म को देखा जाता है, धर्मशास्त्र भी यही कहता है कि स्वार्थी बनो। स्वार्थी बनने के लिए धर्मशास्त्र ने कहा है, लेकिन स्वार्थी किसको बनने के लिए कहा है? ना कि इस शरीर को, बल्कि खुद की आत्मा को। अपने आप को जब पहचान लोगे तब स्वार्थी बनो, तब जाकर अपने अंदर के दीप को जलाओ, तब जाकर उस पूर्ण ब्रह्म परमात्मा की ओर जाओ, उसके लिए तुम स्वार्थी बनो, ना कि इस संसार की चीजों को लेने के लिए, ना कि इस तृष्णाओं में भटकने के लिए स्वार्थी बनो। तो इस प्रकार से जब वो कहते हैं वो चुप हो जाते हैं। लेकिन जो समाज में एकादशी का व्रत जो चली आ रही है, वो एकादशी क्या है? महीने में दो बार व्रत आता है, एक शुक्ल पक्ष और एक कृष्ण पक्ष में। ग्यारहवें दिन को ही हम एकादशी कहते हैं, जिसमें भगवान श्री कृष्ण जी के नाम पे व्रत लिया जाता है। एकादशी के दिन पे मैंने कल कुछ रिसर्च किया था, मुझे लगा कि जो किताबों में लिखा है क्या सच में वो नेट में भी लिखा होगा। तो मैंने जब सर्च किया उसमें, तो वहाँ पे लिखा था व्रत लेने से पहले हमें क्या करना चाहिए दसवें दिन पे। तो उन्होंने लिखा हमें मांस को छोड़ देना चाहिए, हमें वो जो गुटखा बीड़ी पान है उसको छोड़ देना चाहिए, हमें ऐसा खाना नहीं खाना चाहिए जिससे व्रत में हानि हो। जो शरीर को ही ऐसा दुर्गुण बना दे, जो शरीर को ही ऐसा अपवित्र बना दे, ऐसे खाने को सिर्फ एक दिन के लिए मना किया गया। वो समाज जो व्रत के लिए अपने आप को पवित्र बनाना जाता है, क्या वो समाज एक दिन में ही पवित्र बन जाएगा? बिल्कुल नहीं। वो एकादशी का व्रत है जो स्वर्ग तक पहुंचाने के लिए वो सिर्फ एक दिन के लिए सोच रहे हैं। वो एकादशी का व्रत है जहां पे कहा जाता है कि वो स्वर्ग तक तो पहुंचाएगा, लेकिन वो स्वर्ग तक भी कब पहुंचाएगा? जब परमात्मा की जो प्रसाद मिलती है उस प्रसाद को ग्रहण करने के बाद ही वो जो जीव है वो स्वर्ग तक पहुंच सकती है, यदि वो एकादशी का व्रत करे।
लेकिन अब फिर से अंदर जाते हैं, व्रत किसको कहते हैं? क्या एकादशी का व्रत व्रत है भी या नहीं? व्रत और उपवास में क्या अंतर है? उपवास उसको कहते हैं जिस दिन पे हम अपने खान पीन सब छोड़ देते हैं, उसको उपवास कहते हैं। लेकिन जो व्रत है वो क्या है? योग दर्शन कहती है, वो कह रहे हैं जो देश, स्थान, काल और समय के हिसाब से सार्वभौम अर्थात हर समय में किया जा सकता है, उसी को व्रत कहा जाता है। अब वो कौन-कौन सा व्रत है, वो कहते हैं वो यम है जो अहिंसा है। अहिंसा को मानो, अहिंसा जो सत्य है उसको मानो हर समय के लिए। अहिंसा, सत्य, अस्तेय जो चोरी ना करने का कार्य है वो हमेशा के लिए व्रत में धारण कर लो। अहिंसा, सत्य, अस्तेय, ब्रह्मचर्य और अपरिग्रह, ये पांच चीजें हैं जो यदि हम अपने अंदर धारण करते हैं तब जाकर उसको व्रत कहा जाता है। तब जाकर वो व्रत अब क्या करेगी, स्वर्ग तक पहुंचा सकती है। वो व्रत, ना कि जो खान पीन आप नहीं खा रहे हो वो व्रत स्वर्ग तक भी नहीं पहुंचा सकते। क्योंकि आज इस देश में, इस विश्व में इतने भूखे लोग हैं, सिर्फ एकादशी में नहीं अनेकों दिन उनको भूखा रहना पड़ता है। तो इसका मतलब क्या है कि वो भूखे स्वर्ग तक पहुंच जाएंगे? ऐसा कभी नहीं हो सकता कि सिर्फ भूखे रहने से यदि स्वर्ग पहुंच जाते तो विश्व में इतने सारे भूखे हैं कि वो सब स्वर्ग में जाते और स्वर्ग में से इंद्र को निकलना पड़ता। लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। यदि स्वर्ग में जाने से पहले हमें व्रत करना होगा तो उस परम धाम में जाने से पहले, जाने का मतलब ये नहीं कि हमें जाना है, लेकिन वो पात्र बनाने के लिए हमें क्या करना होगा। तो इस प्रकार से जब एकादशी का व्रत समझा दिया गया, जो व्रत अहिंसा, सत्य, अस्तेय, ब्रह्मचर्य और अपरिग्रह हमें अपनाना चाहिए वो कह दिया गया, तब जाकर अब यहाँ बीतक पे धनी श्री देवचंद्र जी को यही कहकर अब वो निकालने वाले हैं कि आपने तो सब कुछ जान लिया है। तो जब उन्होंने जाना, यहाँ पे कहने का तात्पर्य ये था, स्कंद भागवत का बारह स्कंद कहा जाता है, जिसके अंदर तीन सौ पैंसठ अध्याय है और अठारह हजार श्लोक है, और जिसके अंदर अनेकों शब्द के द्वारा बखान किया गया है। हाँ, उसी को हम दरखत कह रहे हैं, उसी को टहनिया कह रहे हैं और उसी को पत्ते कहकर बुला रहे हैं। उस भागवत के अंदर ये चीज़ें हैं और उन्होंने ये ज्ञान ग्रहण करते हुए वो अब वो आगे बढ़ते हैं। और जब उनको ज्ञान की चर्चा उसको बता दिया जाता है कि मैं अपने आत्म के लिए ही खाना खाता हूँ, वरना मैं द्वादशी के दिन इसीलिए क्या नहीं करता, आहार नहीं लेता। तो इस प्रकार जब वो कहते हैं, वो कहते हैं देवचंद्र जी आप धन धन्य हो। जब उनके पास कोई उत्तर ही नहीं तो वो क्या कहेंगे। तो इस प्रकार से आप आगे बढ़ते हैं।
कोट एकादशी एक शीत के तुल्य न आवत।
तो ये बात हमने फिर से सुन लिया है कि एकादशी का व्रत वही है जो स्वर्ग तक पहुंचाती है, और जो आत्म की आहार है जब वो लेंगे तब हम परम धाम तक पहुंच जाएंगे। तो इस प्रकार से जब भागवत की हम बातें सुनते हैं, समाज में भागवत का बहुत प्रचलन है, सात दिन का भागवत, महीने दिन का भागवत, लेकिन जो भागवत है क्या हमें सुनना चाहिए या नहीं? क्या भागवत सच में हमें परम धाम तक पहुंचाएगी? क्या भागवत का ज्ञान सिर्फ ब्रज और रास तक है या स्वयं श्री कृष्ण जी परम धाम में भी बैठे हुए हैं, इसलिए हमें भी भागवत सुनना चाहिए? इस प्रकार के जब प्रश्न मन में उठता है, समाज में जो द्वंद्व है उसको खोलना चाहिए। धनी क्या कहते हैं इसमें हमें विचार करना चाहिए। भागवत किसने लिखा? यहाँ पे एक श्लोक आता है, वहाँ कहा जाता है सुके प्रोक्ते भागवतम। यहाँ पे कहा गया है कि सुखदेव के द्वारा ये भागवत बताया गया है, लेकिन जो भागवत हम यहाँ इस संसार पे बताते हैं उसका लेखक किसको माना जाता है? वेद व्यास जी को। वेद व्यास जी वो भागवत का लेखक है, इस प्रकार से प्रचलन में आता है। और उस भागवत का अर्थ क्या है? जो भागवत जिसमें भगवान का चर्चा हो, जो भागवत जिसमें भगवान की लीला के विषय में ज्ञान हो, उसको भागवत कहते हैं। लेकिन भागवत के अंदर अनेकों कथाएं भी आते हैं जो राजाओं के विषय में है, अनेकों कथाएं आते हैं जो काल्पनिक है। तो हमें भागवत का अर्थ सिर्फ इतना ही लेना चाहिए कि भागवत का अर्थ यही है जिसमें स्वयं ब्रज और रास की लीला हो और स्वयं उस कृष्ण के विषय में खोल दिया गया हो, जहां पे हम स्वयं आत्मा आकर हमने लीला क्या है, वो भागवत है। लेकिन जो अनेकों चीजें हैं उनको देखना चाहिए या नहीं? धनी कहते हैं अवगुण काढ़े गुण ग्रह। जो अवगुण है चाहे वो किसी भी शास्त्र का हो, उसको क्या करना चाहिए? उसको छोड़ देना चाहिए और गुण को ग्रहण करना चाहिए। अर्थात यदि उस भागवत में गुण है तो ले लो और अवगुण है तो उसको छे-, छोड़ो नहीं, छेड़ो नहीं, जिसके कारण से उसके गंदगी आपके ही ऊपर ना आ जाए।
इसीलिए धामधनी तो हमें सुझाव दे रहे हैं कि उसमें अब मत पढ़ो, तुम रास और तुम उस ब्रज की लीला को उठा लो जहाँ पे हम आए थे, जहाँ पे हमने लीला किया था। अब उसको उठाने के बाद हम आगे बढ़े और उस परम धाम की ओर जाए। धामधनी कहते हैं कि यहाँ ये क्या चीज है, ये संसार एक कोहेड़ा है, ये संसार एक कोहेड़ा है। और वहां पे कह दिया गया और कोहेड़ा भागवत। अब इसका अर्थ क्या लगाया जाता है कि भागवत एक कोहेड़ा है, इस प्रकार से समाज में प्रचलन में आता है। लेकिन भागवत में हम ये भी कहते हैं कि जो लीलाएं हो रही है परम धाम के वो भी है। तो इस बात को सामान्य जस से कैसे बैठाया जाए? तो ये देखने में कोहेड़ा किसको कहते हैं? कोहेड़ा एक धुंध है, एक बादल है जो काला है और वो प्रकाश को ढक रही है, उसको कोहेड़ा, कोहेड़ा कहते हैं। जो सूर्य है वो दूर है और वो कोहेड़ा उस ज्ञान को ढक रही है, इसीलिए कहा गया और कोहेड़ा भागवत। जो संसार है वो तो कोहेड़ा है ही, क्योंकि वो परमात्मा तक पहुंचने के लिए बाधक बनती है। और जो भागवत का आगे बैठे हुए जो कोहेड़ा है, जिसके इर्द गिर्द वो कथाएं हैं, जिसके इर्द गिर्द वहां पे काल्पनिक चीज है, लेकिन जो मूल है वो कोहड़े ही रोक रहा है। और हम ब्रज और रास में ना जाकर अनेकों चीजों में घूमते रहते। तो उस कोहड़े को कहा गया कि हाँ वो भागवत के आगे कोहड़ा है, लेकिन भागवत कोहड़ा नहीं है। लेकिन भागवत के अंदर जो ब्रज और रास है, बस धामधनी कह रहे उसको ले लो। और हमें भी उसी पथ पे आगे चलना चाहिए। हम यही कहते हैं कि भागवत है तो उसको लेकर हमें समाज में बांटना चाहिए और ब्रज और रास की बातें हमें कहना चाहिए। लेकिन जब Tartam-Vani आ चुकी है, चौदह ग्रंथ में मुख्य एक ग्रंथ है रास ग्रंथ। जो रास ग्रंथ है उसमें स्वयं रास में जो जो घटनाएं और लीलाएं हुई है वो बातें आ चुकी है। और कलश ग्रंथ में यदि हम देखते हैं तो ब्रज की लीला भी उसमें हमें मिलता है। तो जब ब्रज और रास की लीला इतने स्वयं महामती जी के द्वारा, स्वयं Prannath जी के आवेश के द्वारा किया जा चुका है, तो हम क्यों आज दिन तक वो पुराना ही ग्रंथ उठाते हैं? कहने का तात्पर्य ये है, हमने पांच कक्षा पढ़ के हम ऊपर की कक्षाओं में चढ़ लिए। अब छठवें कक्षा में, सातवें कक्षा में, जब दसवीं कक्षा में हम पहुंच जाते हैं, हम वो पांचवीं कक्षा के जो किताबें हैं वो भी भूल जाते हैं। हमें ये ज्ञान नहीं रहता कि पांचवीं में हमने क्या पढ़ा, लेकिन पांचवीं से हमने क्या करके आए थे, पढ़ के आए थे। इसी कारण से आज दसवीं की किताब हम पढ़ सकते हैं। उसी प्रकार से धनी श्री देवचंद्र जी यहाँ पे भागवत पढ़ रहे हैं, अध्ययन कर रहे हैं। आज उन्होंने उनके माध्यम से तथा स्वयं मिहिराज जी के तन के अंदर बैठकर धाम धनी ने यहाँ पे ब्रह्म ज्ञान दिया। अब वो ज्ञान सर्वश्रेष्ठ है, सबसे ऊंचा क्लास का है। और उस क्लास के जो ब्रह्म सृष्टि बैठी हुई है, यदि वही ब्रह्म सृष्टि ये कहे कि हमें पांचवी कक्षा की किताब पढ़ना चाहिए, हमें पांचवी कक्षा में ही जाकर बैठना चाहिए, तो वो हंसी का विषय बन जाता है। तो इसीलिए अपने बुद्धि को थोड़ा सा चलाना चाहिए कि वाणी का अवतरण हम ब्रह्म सृष्टियों के लिए हुआ है, तो अब वाणी जो तारतम का तारतम है, अब उसमें ध्यान देना चाहिए। जो खिलवत है, परिक्रमा है, सागर और श्रृंगार है, अब उसमें ध्यान देना चाहिए, ना कि अब पांचवें कक्षा के एक छोटे से किताबों में। तब जाकर अब हम जो भागवत से ऊपर उठे, भागवत के चलते चलते ही हम सम्मान करें उस किताब को, हम उसका कटाक्ष ना करें, लेकिन हाँ उसी किताब में रमते रमते कहीं देर ना हो जाए, कहीं ये शरीर छूट ना जाए और उस पूर्ण ब्रह्म परमात्मा की जो ज्ञान इस धरती में अवतरण किया है, वो तारतम का तारतम हमें जो मिला है, जो संपदा सबसे बड़ा है, कहीं हम कंगाल ही ना मर जाए। तो इस कारण से हमें वो तारतम के तारतम की ओर ध्यान देना चाहिए। अब धामधनी यहाँ पे क्या कह रहे हैं आगे?
इहाँ ज्वर आवने लगा एक लंघन भई दोय।
तब चौदह बरस तक जो निष्ठाबद्ध वो सुन रहे थे, चौदह बरस तक कांजी भट्ट जी के मंदिर में वो जाते हैं, लेकिन पता ही है कि ये शरीर है और शरीर दुख का कारण है। जन्म लेते ही दुख जन्म ले जाता है। लेकिन वो व्यक्ति है जो देवचंद्र जी हैं, जिनके अंदर परमधाम की आत्मा है, वो हर कसौटी से गुजरने के लिए तैयार है। अब उनके शरीर में वो दुख का घड़ी आता है, वो परीक्षा की घड़ी आती है। अब उनको एक सन्निपात का जोर आता है। कहा जाता है कि अब तीन चार दिन हो चुके हैं, फिर भी वो अपने कानों पे ऐसे कुछ बांधते हुए, वो लाठी लेते हुए अब जाते हैं भागवत की ओर। भागवत सुनने के लिए वो अपने निष्ठा को दिखाते हुए पहुंचते हैं, लेकिन एक दिन ऐसी हालत हो जाती है कि वहां वो उठ नहीं पाते। तब वैद्य को बुलाया जाता है। वो कहा जाता है कि उनको सन्निपात जोर आया है और उनको वैद्य कुछ दवाई देने के लिए दवाई आगे बढ़ाते हैं और वो यही कहते हैं कि इसको कभी भी हवा लगने मत देना, यदि हवा लग जाता है तो क्या होगा, हवा लग जाएगा तो ये मर भी सकता है। तो इस प्रकार से जब मत्तू मेहता जी को ये कह दिया जाता है तो मत्तू मेहता जी जो उनके पिता हैं वो कहते हैं आपको डरना नहीं है, हम इसको दरवाजे लगा के भी बंद करेंगे, ये मेरा पुत्र है। तो इस कारण से वैद्य उनको दवाई भी दे देते हैं और वो चले जाते हैं। लेकिन जब दरवाज़ा बंद है, उनके माँ और उनके पिता जब दरवाजे के बाहर हैं, अब देवचंद्र जी के चौदह बरस का जो निष्ठा है वो जागृत होता है। वो उठ खड़े होते हैं, बेहोशी के हालत में लाठी लेते हैं, कानों को बंद करते हैं और धीरे धीरे दरवाजे की ओर बढ़ते हैं, लेकिन वो दरवाज़ा खुलता नहीं। एक कमज़ोर सा हाथ है जो उस दरवाज़ा को खोल नहीं पा रहा, तोड़ नहीं पा रहा। वो चिल्लाते हैं, रोते हैं और दरवाज़ा खोलने के लिए आग्रह करते हैं, लेकिन वो पिताजी हैं जो दज्जाल का रूप लेके बैठे हुए हैं, वो माताजी हैं जो माया के रूप लेके बैठे हुए हैं कि अब इसको बाहर जाने नहीं देना। लेकिन अब कठोर भाषा में जब अपने माता और पिता को कहा जाता है कि मैं मरने वाला नहीं हूं और मैं कौन हूं, मैं आत्म हूं, मैं यदि यहाँ पे रहूंगा और यदि तुम ऐसे ही बंद करते भी जाओगे, मैं तो जाने वाला हूँ, मुझे रोकने वाला कोई नहीं है, लेकिन जो तुम देवचंद्र जी कह के पुकारते हो वो यहीं पे गिर जाएगा। तब थोड़ी ही देर पे देवचंद्र जी के जो शरीर है वो गिर जाता है। तब उनकी माँ खम्मा खम्मा कहते हैं, वो आती है, चिल्लाती है और उनके पति को बुलाते हैं। अंदर आने के बाद वो देखते हैं कि वो बेहोश हो चुके हैं, वो उनको बुलाने के बाद भी नहीं उठ रहे हैं। तब उनको ये कह दिया जाता है कि तुम्हें कौन बुला रहे हैं, स्वयं कांजी भट्ट बुला रहे हैं भागवत सुनने के लिए, तुम उठ खड़े हो जाओ। तब भी वो खड़े नहीं होते। लगभग एक घड़ी के बाद, अर्थात बाईस तेईस मिनट के बाद वो थोड़ा सा उनको बेहोशी से ऊपर उठते हैं। वो उठते हैं अब धीरे धीरे चलते हुए अपने पिताजी के कोई वचन को नहीं सुनते और वो आगे बढ़ते हैं और उसी भागवत के चर्चा में फिर से चुपचाप बैठ जाते हैं, जैसा कुछ हुआ ही नहीं। कुर्बानी कौन करता है? कुर्बानी वही मोमिन कर सकता है जो परम धाम से आए। कुर्बानी करत आत्म, जो परम धाम की आत्म है वो कुर्बानी कर सकता है। वो कुर्बानी के नाम पे अपने जीव को भी क्या नहीं करते, वो जतन नहीं करते। पार वतन जो सुहागनी ताकि ना एक कहूँ पहचान, जो कदी भूली वतन तो भी नजर तहां निदान। वो पार वतन की सुहागिनी है, भले ही इस दुनिया में आई है, भले ही शरीर धारण किया है, भले गृहस्थ में हो चाहे भले ही सन्यासी बना हुआ, लेकिन वो यदि कष्ट में भी हो तो भी वो कभी भी कभी भी वो राज्य को नहीं भूलते तथा वो अनेकों विघ्न आने के बाद भी उसी परमात्मा के चरण कमल पे ही अपना ध्यान लगाए बैठते। तो वही विरहीन है जो आज इस संसार में आकर धन्य धन्य है, जो हमें भी इसी प्रकार से आगे बढ़ना चाहिए। तब जाकर कसौटी की जो लीलाएं हैं, जो कसौटी की व्याख्या है, तब जाकर सार्थक होगा। कसौटी जो दुख के कहा जाता है वाणी के माध्यम से, जो पग से मेरे प्यू मिले वो पग पे हो कुर्बान। जो पथ है, यदि उस पथ से होते हुए मुझे वो पूर्ण ब्रह्म परमात्मा मिलते हैं तो उस पथ में चलने के लिए मैं तैयार हूँ। अब वो पथ कैसा है? वो पथ के आगे दलदल है, उस पथ के और आगे कांटे हैं, उसके और आगे पहाड़ की चोटियां हैं, और हो सकता है अंतिम जो क्षण है उसमें मृत्यु भी दिखाई दे। लेकिन वहां पे इंद्रावती सखी कह रही है कि यदि वो पथ से, यदि उस कांटे और उस मृत्यु से पार भी यदि उस पूर्ण ब्रह्म परमात्मा मिलता है तो मैं चलने के लिए तैयार हूं। तो इस प्रकार से ही हमें उस पूर्ण ब्रह्म परमात्मा की प्राप्ति होती है। उसी प्रकार से वो पूर्ण ब्रह्म परमात्मा की सखी क्या करती है? कुर्बानी करती है, तब जाकर उस दुख को ही प्यारो कहा गया है उस सखी के द्वारा। वो दुख जो प्यारो है वो क्या है? जो प्यू से हमें मिलन करा दे, और जो हमें सुख देता है वो सुख मुझे नहीं चाहिए, क्योंकि वो अंतिम में हमें क्या देगा? वो सिर्फ जलन ही देगा और कुछ नहीं। आज संसार में जो हमें सुख मिल रहा है वो अंतिम में क्या करवाएगा? हमने कभी सोचा है कि आज दिन तक हम अपने आप को क्यों कोसते रहते हैं? हमने आज दिन तक ये सोचा है कि इतने सारे सुख प्राप्त करने के बाद भी हम क्यों इतना दुखी हैं? क्योंकि सिर्फ इसीलिए क्योंकि वो अंतिम में जलन ही कराता है। सांख्य दर्शन भी कह रहे हैं कुत्र अपि को न अपि सुखी न, कि इस संसार में कहीं भी और किसी जगह में भी सुख नहीं है, तो आप और हम कहाँ पे सुख ढूंढ रहे हैं? तो इसीलिए बुद्धि पूर्वक धामधनी के वो सखी कह रहे हैं कि कुर्बानी करो, और कुर्बानी करने के बाद जो दुख मिलेगी उसी के माध्यम से धामधनी के वो सुख मिलेगा, और सुख मिलने के बाद वही सुख आनंद है और वही सुख पूर्ण ब्रह्म परमात्मा है। आगे।
दिन दस पंद्रह हुए कथा सुनत हे कान।
दिन दस पंद्रह हुए, अर्थात अब जो जोर आया था, अब जाते ही भागवत के कथा में बैठते हैं, लगभग उनको दस पंद्रह दिन लग जाते हैं सुनते सुनते, और उनके जो शरीर के जो बीमारी है वो ठीक होते होते। तो दस दिन और पंद्रह दिन के बाद अब वहाँ पे कुछ लीला होती है, एक घटना होती है। वहाँ कहा जाता है वह किशोर अति सुंदर स्वरूप खेला जो वृंदावन, देख धनी श्री देवचंद्र जी ऐसा आवत मोहे मन। ये कह रहे हैं कि वो किशोर जो अति सुंदर स्वरूप वाला है, जो वृंदावन के उस गलियों पे, उस जंगल पे वो खेला करता है, वही किशोर ने आकर मुझे दर्शन दिया है, वही स्वरूप ने आकर मुझे दर्शन दिया है। और उसी स्वरूप ने आकर अब यहाँ पे कुछ लीला होती है, वो पूछते हैं कि तुम कौन हो। तो इस प्रकार से जो घटना हो रही है, जो घटना की लीला के विषय में यहाँ पे कहा जाएगा, वो कौन है जो आज आकर उनको दर्शन दे रहे हैं, वो कौन है जो कह रहे हैं कि क्या तुम मुझे पहचानती हो। इस प्रकार से जो प्रश्न करने वाले हैं उसका उत्तर अब हम कल देंगे, जिसमें इसका खुलासा किया जाएगा कि वो कौन शख्स थे जिसने स्वयं आकर उस ब्रह्म सृष्टि को ये कहा और पहचान दिया, वो कौन है जिसको हर कोई ढूंढ रहा है। तो इस प्रकार की लीला को हम कल की इस व्याख्या में और बीतक की चर्चा में कहेंगे। और आज इस वाणी के साथ कि हर कोई ब्रह्म आत्मा है जो कुर्बानी करती है, हर कोई ब्रह्म आत्मा है जो उस दुख के पक के घड़ी में भी यदि पूर्ण ब्रह्म परमात्मा को छोड़ते नहीं, वही जो ब्रह्म आत्मा है जो किसी भी मार्ग पर चलने के लिए तैयार है उस पूर्ण ब्रह्म परमात्मा पाने के लिए, वही ब्रह्म आत्मा कहलाने के लायक है। तो इसीलिए हे सब सुंदर साथ और ब्रह्म आत्माओं, यही है बीतक की इच्छा कि हम सब अब उस धामधनी की इच्छा से उस कक्षा की ओर चलें जहाँ पे स्वयं पूर्ण ब्रह्म परमात्मा हमारे लिए अब इंतजार कर रहे हैं। तो इसीलिए अब हमें बिना देरी किए हुए उस पूर्ण ब्रह्म परमात्मा की ओर जाने चाहिए। तो यही कहते हुए मेरे ये वाणी को मैं विराम करता हूँ। सभी को Pranam Ji.
वह किशोर अति सुंदर,
वह किशोर अति सुंदर,
स्वरूप खेला जो वृंदावन।
स्वरूप खिला जो वृंदावन।
देख श्री देवचंद्र जी ने कहया, जैसी गवाई दई मन, जैसी गवाई दई मन।
बोले Shri-Prannath प्यारे की जय।